नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में जो आज टॉपिक देखने वाले हैं उसका नाम है प्रयोग के आधार पर शब्द भेद। शब्द भेद में यहाँ पर मुख्यतः दो टॉपिक आते हैं। पहला है विकारी शब्द। विकारी शब्द में पहला भेद है यहाँ पर संज्ञा, दूसरा है सर्वनाम, तीसरा है विशेषण और चौथा है क्रिया। इस तरह से विकारी शब्द में यहाँ पर मुख्यतः चार भेद आते हैं और जो मुख्य जो और एक भेद है उसका नाम है अविकारी शब्द। अविकारी शब्द में यहाँ पर फिर से चार भेद आते हैं। उसमें पहला है क्रिया विशेषण अव्यय, दूसरा है समुच्चय बोधक अव्यय, तीसरा है संबंध बोधक अव्यय और चौथा टॉपिक है विस्मयादि बोधक अव्यय। इस तरह से प्रयोग के आधार पर जो शब्द भेद हम आज यहाँ पर देखने वाले हैं, पहला जो टॉपिक है यहाँ पर विकारी शब्द में जो पहले चार भेद आते हैं ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। इस तरह से यहाँ पर जो पहला टॉपिक आता है वो है संज्ञा। अब संज्ञा की जो परिभाषा है यानी संज्ञा किसे कहते हैं वो हम यहाँ पर पहले देखेंगे। संज्ञा की परिभाषा है जिस शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान, गुण, भाव आदि के नाम का ज्ञान होता है उसे संज्ञा कहते हैं। इसके कुछ उदाहरण हम यहाँ पर देखेंगे। जिस तरह से यहाँ पर व्यक्ति के नाम जब हम आते हैं तो उसमें है राम, सचिन, मोहन, राजू आदि। वस्तुओं के नाम है पुस्तक, कलम, फल, घड़ी आदि। और प्राणियों के अगर संज्ञा के कुछ नाम आते हैं तो जिस तरह से तितली है, मछली है, घोड़ा है, हाथी है आदि। स्थान, स्थान यानी जगह, उसमें दिल्ली, आगरा, शहर आदि। और गुण में आता है ईमानदारी, सच्चाई, होशियारी आदि। और छठा है भाव, दया, करुणा, क्रोध, प्रसन्नता आदि। इस तरह से हमने कुछ उदाहरण देखे। अब उसमें जो संज्ञा के जो पांच जो भेद है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। संज्ञा के भी यहाँ पर पांच भेद आते हैं, उसमें से प्रमुख जो भेद है यहाँ पर पहला जो भेद है वो है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा है जातिवाचक संज्ञा, तीसरा है भाववाचक संज्ञा, चौथा है द्रव्यवाचक संज्ञा और पांचवा अंतिम है समूहवाचक संज्ञा। इस तरह से जो संज्ञा के जो पांच प्रकार है उसमें से पहला जो भेद है हम यहाँ पर देखने वाले जिसका नाम है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा की जो परिभाषा है वो हम यहाँ पर पहले देखेंगे। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान का ज्ञान होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो देखिए, विशिष्ट व्यक्ति या वस्तु या स्थान का जब नाम आता है तो हम उसके, उसको क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के तौर पर हम यहाँ पर देखेंगे कि जिस तरह से राजू, सूरत सूरत एक स्थान का नाम है, एक शहर का नाम है, इस तरह से राजू एक व्यक्ति का नाम है। उसी तरह से एक उदाहरण के तौर पर हम देखेंगे कि राजू घूमने जाता है। राजू ये क्या हुआ? एक व्यक्ति का नाम हुआ, इसलिए वो क्या हुआ? व्यक्तिवाचक संज्ञा हुआ। दूसरा उदाहरण है ताजमहल आगरा में स्थित है। आगरा ये जो शब्द है, ये स्थान यहाँ पर हमें क्या करता है? सूचित करता है, इसलिए आगरा ये क्या हुआ? व्यक्तिवाचक संज्ञा। इस तरह से संज्ञा का जो पहला भेद है वो है व्यक्तिवाचक संज्ञा। और दूसरा जो भेद है संज्ञा का, उसका नाम है जातिवाचक संज्ञा। अब जातिवाचक संज्ञा की जो परिभाषा है पहले हम यहाँ पर देखेंगे। जो संज्ञा शब्द किसी प्राणी, स्थान या वस्तु की पूरी जाति का बोध कराते हैं उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब यहाँ पर कुछ उदाहरण के तौर पर हम यहाँ पर देखेंगे कि जिस तरह से जानवर है, शहर है, लड़की, देश, अध्यापक आदि। उसी तरह से उसका जो उदाहरण है, पहला उदाहरण है हमें रोजाना फल खाना चाहिए। फल ये क्या हुआ? जातिवाचक संज्ञा हुआ। अगर मैं एक विशिष्ट फल का नाम लेता, आम, ये अगर विशिष्ट फल का नाम लेता तो वो किसमें जाता? व्यक्तिवाचक संज्ञा में जाता। लेकिन फल, सभी फलों के लिए एक ही शब्द प्रयोग हम इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है फल, उसमें सभी प्रकार के फल आते हैं, इसलिए वो क्या हुआ? जातिवाचक संज्ञा हुआ, यानी पूरी जाति का बोध कराता है। उसी तरह से जो दूसरा उदाहरण है, मैं विद्यालय घर के पास है। उसी तरह से यहाँ पर जो विद्यालय जो शब्द है वो भी क्या हुआ? जातिवाचक संज्ञा हुआ। अगर एक विशिष्ट विद्यालय का नाम आता तो वो किसमें जाता? एक व्यक्तिवाचक संज्ञा में जाता। इस तरह से जातिवाचक संज्ञा हम यहाँ पर देख रहे हैं। उसी तरह से जो तीसरा उदाहरण है, यहाँ फूल खिले हैं। उसी तरह से यहाँ पर फूल ये जो शब्द है वो जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि एक विशिष्ट फूल का नाम आता, अगर मैं गुलाब एक फूल का नाम लेता तो किसमें जाता? व्यक्तिवाचक संज्ञा में जाता। लेकिन ये फूल, सभी फूलों के लिए हम यहाँ पर एक ही शब्द प्रयोग करते हैं, वो है फूल। उसी तरह से सभी फूल उसमें समाये जाते हैं, इसलिए वो क्या हुआ? पूरे जाति का बोध कराते हैं। इस तरह से संज्ञा का जो दूसरा भेद है वो है जातिवाचक संज्ञा। उसी तरह से यहाँ पर जो तीसरा जो भेद हम यहाँ पर देखने वाले हैं उसका नाम है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा की जो परिभाषा है वो इस तरह से, किसी भाव, गुण, अवस्था या दशा का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उसमें यहाँ पर कुछ उदाहरण के तौर पर हम देखेंगे कि दया, प्रसन्नता, ईमानदारी, बेईमानी, जवानी, ये सभी क्या हुए? ये भाव हुए। उसी तरह से बचपन, गरीबी, अमीरी, ये भी ये भाव हुए। जिस तरह से एक उदाहरण मैं आपको पेश करता हूँ, जिस तरह से यहाँ पर दिया है, मैं तुम्हारी ईमानदारी से प्रसन्न हूँ। ईमानदारी ये क्या है? एक भाव है। उसी तरह से जो दूसरा उदाहरण है, बुढ़ापे में शरीर कमजोर हो जाता है। बुढ़ापा भी एक क्या है? एक भाव है। उसी तरह से ये जो भाववाचक जो संज्ञा है उसमें भाव भी आता है, गुण भी आता है, अवस्था भी आता है या दशा भी आते हैं। इस तरह से भाववाचक जो संज्ञा है वो यहाँ पर जो तीसरा भेद है संज्ञा को यहाँ पर दिया है। उसी तरह से अगला चौथा जो भेद है संज्ञा का उसका नाम है द्रव्यवाचक संज्ञा। अब द्रव्यवाचक संज्ञा की जो परिभाषा है वो यहाँ पर हम देखेंगे। किसी धातु, द्रव्य या पदार्थ के नाम को हम क्या कहते हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। अब यहाँ पर द्रव्य, ये जो शीर्षक है इसमें हमें लगता है कि इसमें सिर्फ द्रव्य आएगा, ऐसा नहीं है, उसमें सभी आता है, यानी धातु भी आता है, द्रव्य भी आता है और पदार्थ भी आता है। इसके तौर पर हम यहाँ पर कुछ उदाहरण देखेंगे, जिस तरह से सोना है, पानी है, गेहूं है। सोना ये क्या हुआ? एक धातु हुआ। सोना, चांदी, लोहा, ये क्या हुए? धातु हुए। पानी ये क्या हुआ? पानी, दूध, ये क्या हुए? यहाँ पर द्रव्य हुए। गेहूं ये क्या हुआ? यहाँ पर पदार्थ हुआ। इसी तरह से यहाँ पर द्रव्यवाचक संज्ञा में यहाँ पर तीनों भी आते हैं, धातु भी आता है, द्रव्य भी आता है और पदार्थ भी आता है। उसी तरह से यहाँ पर हम यहाँ पर पहला उदाहरण यहाँ पर देखेंगे, मेरे पास सोने की घड़ी है। सोना ये क्या हुआ? धातु हुआ, इसलिए वो क्या हुआ? द्रव्यवाचक संज्ञा हुआ। दूसरा उदाहरण है, नेहा पानी पीती है। पानी ये क्या हुआ? द्रव्यवाचक संज्ञा हुआ, क्योंकि वो द्रव्य है। उसी तरह से अब अगला जो भेद यहाँ पर हम देखने वाले हैं उसका नाम है अंतिम जो भेद है यहाँ पर समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा की जो परिभाषा है वो पहले हम देखेंगे। जो संज्ञा शब्द किसी समूह या समुदाय का बोध यहाँ पर कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी समूह जिसका बोध होता है। जिस तरह से उदाहरण के तौर पर यहाँ पर दिया है परिवार है, भीड़ है, झुंड है, सेना है, टुकड़ी है, दल है आदि। इस तरह से यहाँ पर उदाहरण, यहाँ पर पहला उदाहरण है, हमारी कक्षा के सभी छात्र होशियार है। अब यहाँ पर कक्षा ये क्या हुआ? समूह हुआ, क्योंकि कक्षा में क्या होता है, एक या दो विद्यार्थी नहीं आते, ये छात्र नहीं आते, उसमें क्या होता है, पूरा समूह आता है। जितने भी छात्र है कक्षा में उतने सभी आते हैं, इसलिए वो क्या हुआ? समूह हुआ। उसी तरह से दूसरा उदाहरण है, सैनिकों की टुकड़ी आगे बढ़ी। टुकड़ी भी है क्या है? एक समूह है। उसमें यहाँ पर जो दिया है वो जो शब्द है वो क्या आता है? समूहवाचक शब्द शब्द आता है। उसी तरह से भीड़ प्राणियों का होता है तो क्या होता है? झुंड होता है। सैनिकों की क्या होती है? टुकड़ी होती है। इस तरह से यहाँ पर परिवार जो शब्द दिया है वो भी क्या है? समूहवाचक संज्ञा है, क्योंकि परिवार में सभी जितने भी घर में जितने भी सदस्य वो सभी यहाँ पर क्या होता है? समूहवाचक में आते हैं। इस तरह से संज्ञा का जो अंतिम जो भेद है उसका नाम है समूहवाचक संज्ञा। इस तरह से संज्ञा के पांच भेद यहाँ पर दिए हुए हैं। Thanks for watching.